Pet vet town में दोस्तों आपका स्वागत है। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं एनएस के बारे में। एनएस एक आईवी फ्लूइड है, पशुओं में कब कब दिया जाता है, कैसे इसका यूज़ किया जाता है और प्रॉपर इसकी दोस्तों जानकारी आपको मिलेगी। तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप ना करिएगा। दोस्तों एनएस है, आप जानते ही होंगे एनएस नॉर्मल सलाइन है। इसके अंदर सोडियम क्लोराइड होता है, ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंट होता है, जो एक तरह से आइसोटोनिक सोल्यूशन होता है। मार्केट में अपने को सौ एम एल में मिल जाती है, पाँच सौ एम एल में मिल जाती है और एक लीटर में भी ये अवेलेबल है। अब दोस्तों बात करते हैं कि पशुओं में कब कब इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों एनएस जो नॉर्मल सलाइन है, पशुओं में फ्लूइड थेरेपी देने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। आईवी रूट से इसको लगाया जाता है, सिर्फ और सिर्फ आईवी रूट में ही इसको लगाया जाता है। और दोस्तों जहाँ पे पशु में डिहाइड्रेशन हो जाती है वहाँ पे लगा सकते हैं, डायरिया हो जाता है वहाँ पे इसको आईवी दिया जा सकता है, गर्मी ज़्यादा है, हीट स्ट्रोक हो गया है पशु में, वहाँ पे लगा सकते हैं। हाई टेम्परेचर के केसेस हैं वहाँ पे जो बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल लाने के लिए वहाँ पे भी इसको दोस्तों लगाया जाता है। हाइपर सेंसेशन है वहाँ पे दोस्तों लगा सकते हैं। दोस्तों कोलिक के केस में भी इसको लगाया जा सकता है। एसिडोसिस है, एल्कोलोसिस है, वहाँ पे पशुओं में ये आईवी फ्लूइड के तौर पर दिया जा सकता है। और दोस्तों इसके अलावा अन्य इसके और भी काम है, ये घाव धोने में भी इसका उपयोग किया जाता है। किसी भी प्रकार का घाव हो वहाँ पे घाव को साफ़ करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। जले हुए घाव हैं, पशु कभी जो किसी चीज़ से जल जाता है या कभी-कभी अपन देखते हैं कि इस तरह की दुर्घटनाएं हो जाती है तो वहाँ पे जले हुए घाव है उनको धोने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। और दोस्तों इसका जैसे मैंने आपको जो रूट बताया है कि सिर्फ और सिर्फ आईवी रूट है, नहीं ये मस्कुलर लगेगा, नहीं ये सबक्यूटेनियस लगेगा, आईवी रूट में ही इसको लगाया जाता है। और दोस्तों इसके अंदर इंजेक्शन जो आईवी रूट के इंजेक्शन है वो मिला के इसके अंदर जो ड्रिप के साथ में दिए जा सकते हैं। अगर दोस्तों एनएस की अगर डोज की बात करें, लार्ज एनिमल में अपन इसको दो से तीन लीटर तक इसको लगाया जा सकता है और दोस्तों स्मॉल एनिमल में ये पाँच सौ एम एल तक लगाया जा सकता है। बाकी दोस्तों रोग की गंभीरता पे डिपेंड है, ये आपके वेटनरियंस डिसाइड करते हैं कि इसको और अधिक कितने फ्लूइड की ज़रूरत है या कम फ्लूइड की ज़रूरत है, वो आपके जो चिकित्सक हैं इसको भली भांति जानते हैं। पर नॉर्मल जो इसकी रेंज होती है वो ये होती है। नॉर्मल सलाइन का उपयोग प्रेग्नेंट पशु में भी किया जा सकता है, प्रेग्नेंट पशु को भी ये आईवी चढ़ाया जा सकता है। और दोस्तों इसको वहाँ उपयोग करने से बचना चाहिए जहाँ पे पशु आपका एनीमिक हो गया है, पशु जॉन्डिस से ग्रसित है, आपको लगता है कि पशु में खून की कमी आ गई है, पशु को पीलिया हो रहा है, वहाँ पे इसको उपयोग करने से बचना चाहिए। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।